क्या आपने कभी सोचा है कि अंग्रेजी के कई ऐसे शब्द होते हैं जिसे हम लिखते कुछ हैं और पढ़ते कुछ हैं? होते हैं ना ऐसे शब्द? याद नहीं आ रहा? चलिए बताती हूं। सबसे पहला शब्द H O U R. Spelling के हिसाब से इसको होर पढ़ना चाहिए। क्या पढ़ना चाहिए? होर पढ़ना चाहिए, लेकिन क्या पढ़ते हैं? आवर। अगला शब्द G H O S T. Spelling के हिसाब से इसको गहोस्ट पढ़ना चाहिए, लेकिन पढ़ते हैं क्या? गोस्ट। क्या पढ़ते हैं? गोस्ट। अगला शब्द तो बड़ा जाना पहचाना है, S C H double O L. इसको स्पेलिंग के हिसाब से सकहूल होना चाहिए, होना चाहिए ना, लेकिन होता क्या है? स्कूल। बचपन से क्या सुना? स्कूल। कभी कहा है सकहूल? नहीं कहा ना। हमेशा क्या पढ़े हैं, क्या सीखा है हमने? स्कूल। अगला है H O N E S T. इसको स्पेलिंग के हिसाब से होनेस्ट होना चाहिए, लेकिन टीचर ने क्या सिखाया था? इसको पढ़ते हैं ऑनेस्ट। क्या पढ़ते हैं? ऑनेस्ट। तो ऐसा क्यों? आपके दिल में ये सवाल आया कभी कि आखिर जब ये होनेस्ट लिखा हुआ है तो इसको हम पढ़ें क्यों ऑनेस्ट? कभी आपने सोचा? Hey everyone, welcome to Mera English Teacher, जहां आप सीखते हैं अंग्रेजी पढ़ना बहुत ही आसानी से। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो ज़रा सब्सक्राइब करके इस क्लास को शेयर भी कर दिया करें, ताकि जो भी लोग अंग्रेजी सीखना चाहते हैं वो अंग्रेजी सीख पाएं। बढ़ते हैं आगे और मैं बताती हूँ कि ये क्यों होता है। इस, ये होता है साइलेंट लेटर के वजह से, यानी कि कोई जो कोई शब्द है जिसकी स्पेलिंग कुछ लिखी हुई है और उसको पढ़ हम लोग कुछ और रहे हैं, है ना। ये होता है साइलेंट लेटर की वजह से। साइलेंट लेटर के ऊपर बेस्ड ऑलरेडी एक क्लास आ चुकी है, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो आप इस क्लास के बाद उस क्लास को ज़रूर देख लें, क्योंकि वो क्लास भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको नॉलेज जो है वो साइलेंट लेटर्स की होनी ज़रूरी है अगर आप सक्सेसफुली सही अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, राइट। तो बताती हूँ आज की क्लास में करने वाले हैं साइलेंट लेटर एच के बारे में, और एच का जो उच्चारण है वो ह होता है, है ना। ये किस शब्द, किस अल्फाबेट का उच्चारण क्या होता है ये ऑलरेडी करा चुकी हूँ, इसकी क्लास भी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए देखिए। सारी क्लासेस कनेक्टेड हैं तो आपको समझ में आ जाएंगी कि आपने, आपने कहाँ छोड़ा, आपने क्या पढ़ा, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, एच का जो उच्चारण है वो ह होता है और थ्रू आउट जो है इसको हम लोग ऐसे ही फॉलो करेंगे, है ना। चलिए अब समझते हैं कि एच जब किसी स्पेलिंग में लिखा तो है लेकिन साइलेंट हो गया, तो क्या हर स्पेलिंग में होता है? जी नहीं, किसी किसी में होता है। कैसे होता है भाई? रूल के हिसाब से होता है। एच जो है वो साइलेंट होता है, वो रूल के हिसाब से होता है। सबसे पहला रूल, अगर किसी भी शब्द में, जब रूल समझाऊं थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि रूल ही है जो आपको सही तरीके से अंग्रेजी बोलने में मदद करते हैं। अगर किसी शब्द में ओ या यू के पहले एच लगा हो तो हमेशा एच लेटर साइलेंट होता है, अर्थात एच शब्द यानी ह जिसका उच्चारण होता है वो नहीं किया जाता। किसके पहले? ओ के पहले एच लगा हुआ हो या यू के पहले एच लगा हुआ हो। उदाहरण के तौर पर H O you are, spelling के हिसाब से इसका उच्चारण होऊर होना चाहिए था, राइट? लेकिन क्या पढ़ते हैं? आवर पढ़ते हैं। कैसे याद रखेंगे? देखिए एच ओ के पहले एच लगा हुआ है, ओ के पहले एच दिख रहा है, तो क्या करना है? एच को भूल जाना है। देखिए मैंने मिटा दिया एच को, एच को भूल गए। अब पढ़िए इसको, क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है आवर। क्या लिखा हुआ है? आवर। तो क्या पढ़ेंगे इसको? आवर। अगला शब्द, अगला शब्द है H O N O U R. यहां पर भी काम करिए, एच को भूल जाइए। स्पेलिंग के हिसाब से इसको होनर होना चाहिए था, लेकिन एच को भूल जाइए, बिल्कुल भूल जाइए, एच को मिटा दीजिए। अब क्या पढ़ेंगे? अब पढ़ेंगे ऑनर। क्या पढ़ेंगे? ऑनर। आगे बढ़ते हैं, H O N E S T, इसको क्या पढ़ेंगे? इसको होनेस्ट नहीं पढ़ेंगे, तो एच को भूल जाएंगे, और एच को भूल जाएंगे तो ये क्या रह जाएगा? ये रह जाएगा ऑनेस्ट। क्या रह जाएगा? ऑनेस्ट। तो इसका उच्चारण भी क्या होगा? ऑनेस्ट। तो आपको क्या करना है? आपको रूल याद रखना है सबसे पहली चीज, और रूल के हिसाब से ही आपको उच्चारण करना है। रूल क्या बताया? ओ या यू के पहले अगर एच लगा हो तो एच लेटर का उच्चारण नहीं किया जाएगा, जैसे कि our, honour, honest. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अगर किसी शब्द में, रूल नंबर दो की बात हो रही है यहां पर, अगर किसी भी शब्द में एच के पहले, ध्यान दीजिए, एच के पहले सी, जी, आर लगा हो तो एच लेटर साइलेंट होता है, अर्थात एच जिसका उच्चारण ह होता है उसका उच्चारण नहीं किया जाता। क्या होना चाहिए? एच के पहले सी, नहीं तो जी, नहीं तो आर। कौन से होते हैं वो शब्द? देखिए, ई सी एच ओ, इसको स्पेलिंग के मुताबिक एको पढ़ना चाहिए। लेकिन हमें क्या करना है, क्योंकि हमें यहाँ पर पहले देखना है कि ये रूल में फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब देखिए एच के पहले सी दिख रहा है, इको में दिख रहा है, दिख गया तो एच का उच्चारण नहीं करेंगे, तो इसको एको हो नहीं पढ़ेंगे, इसको हम एको पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? इसको हम एको पढ़ेंगे, क्योंकि एच को क्या करना है, भूल जाना है, भूल जाइए, एकदम डिलीट कर दीजिए इसको स्पेलिंग से, फिर इसको पढ़िए। क्या पढ़िएगा? एको, क्योंकि बच क्या जाएगा, ई सी ओ बचेगा। एच को क्या कर रहे हैं, भूल जा रहे हैं, तो ई सी ओ बच गया, हो गया एको। अब अगला है जी एच ओ एस टी, इसको गहोस्ट नहीं पढ़ते हैं, इसको गोस्ट पढ़ते हैं, क्योंकि एच के पहले आपको जी दिख रहा है। अब क्या करिए, जी दिख गया ना, एच को अब भूल जाइए, क्या बचा? जी ओ एस टी, यही स्पेलिंग बचेगी ना, एच को हटा देंगे तो हो गया गोस्ट। क्या हो गया? गोस्ट। अगला है R H Y T H M, इसको रहतम नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ते हैं रिदम। क्या पढ़ते हैं? रिदम। क्यों? क्योंकि यहां पर एच के पहले है आर, जिसके वजह से एच को हमें भूलना पड़ रहा है, तो ये बन जा रहा है रिदम। क्या बन जा रहा है? रिदम। चलिए इसी के ऊपर बेस्ड और थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को मजबूत करेंगे। रूल याद रखेंगे, है ना। सबसे पहला एच ओ you are, इसको होर नहीं आवर पढ़ेंगे, जिसका अर्थ होता है घंटा, होता है ना एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, वो वाला समय का जो हर एक घंटा होता है वो। H O N E S T, इसको होनेस्ट नहीं, इसको ऑनेस्ट पढ़ेंगे, जिसका अर्थ होता है ईमानदार। ऑनेस्ट यानी कि ईमानदार। एच को भूल रहे हैं, है ना, रूल को फॉलो कर रहे हैं और एच को हम लोग हटाते जा रहे हैं, तभी हमारे पास उच्चारण आ रहा है। अगला है O R C H E S T R A, इसको ऑर्केस्ट्रा नहीं, इसको ऑर्केस्ट्रा पढ़ते हैं, ऑर्केस्ट्रा पढ़ते हैं, ठीक है। फिर है R H Y T H M, रहतम नहीं, रिदम पढ़ते हैं। रिदम का अर्थ होता है ताल, वो गाने बजाने में इस्तेमाल होता है, एक लय ताल जो होती है वो रिदम कहलाती है। S C H E M E, इसको सकही में नहीं पढ़ेंगे, सकही में नहीं, नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे स्कीम। क्या पढ़ेंगे? स्कीम, क्योंकि यहाँ पर भी एच का रूल लागू हो रहा है और इसके वजह से ये क्या हो रहा है, एच जो है वो साइलेंट है यहाँ पर। ये होता है योजना, स्कीम का अर्थ होता है योजना। फिर है C H double O L, सकहूल नहीं, स्कूल, स्कूल यहाँ पे पढ़ने जाते हैं विद्यालय, है ना। फिर है S T O M A C H, इसको स्टोमक महक नहीं पढ़ते हैं, इसको स्टमक पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? एच साइलेंट है, एच को भूल रहे हैं हम लोग, है ना? एच को भूल जाइए, डिलीट कर दीजिए एच को यहाँ से। पढ़ते हैं स्टमक। क्या पढ़ते हैं? स्टमक, जिसका अर्थ होता है पेट। T E C H N I C A L, इसको टेक्निकल नहीं पढ़ते हैं, इसको टेक्निकल पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? टेक्निकल, यानी कि तकनीकी कोई चीज, टेक्निक जिसमें तक मतलब टेक्निकल कोई चीज होती है। तो यहाँ पर भी क्या कर रहे हैं? एच को भूल रहे हैं। बढ़ते हैं आगे, थोड़े और उदाहरण देखते हैं। C H A R A C T E R, इसको कहर कैरेक्टर नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, इसको पढ़ते हैं कैरेक्टर, क्योंकि एच को साइलेंट किया है। एच यहाँ पर रूल फॉलो करते हुए साइलेंट हो रहा है और ये हो रहा है कैरेक्टर। फिर है C H E M I C A L, इसको केमिकल नहीं, इसको केमिकल पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? केमिकल, क्योंकि एच यहाँ पर साइलेंट हो रहा है, रूल यहाँ पर फॉलो हो रहा है, तो एच को हम लोग यहाँ पर भूल करके इसको पढ़ते हैं केमिकल। फिर है C H L O R I N E, इसको कहलोरीन नहीं, इसको क्लोरीन पढ़ते हैं। क्लोरीन का अर्थ क्या होता है? क्लोरीन एक रसायन होता है, और केमिकल, केमिकल तो इन जनरल रसायन को केमिकल कहते हैं, ठीक है, और क्लोरीन एक तरह का रसायन ही होता है। फिर है C H R I S T M A S, यहाँ पर भी एच जो है वो साइलेंट हो रहा है, जिसकी वजह से ये हो रहा है क्रिसमस। क्या हो रहा है? Christmas. A C H E, इसको एक है नहीं, इसको एक पढ़ते हैं, एच साइलेंट हो रहा है। एक यानी कि दर्द, कहीं पे भी कोई भी दर्द होता है उसको एक कहा जाता है। फिर है A R C H I T E C T, इसको एच साइलेंट करिए, एच को भूल जाइए, ये होगा आर्किटेक्ट। क्या होता है? आर्किटेक्ट, इसको वास्तुकार है ना, आर्किटेक्ट यानी कि वास्तुकार। फिर है ई सी एच ओ, इसको एको हो नहीं, एको पढ़ेंगे, एको, एच साइलेंट हो रहा है, रूल फॉलो कर रहा है एच, है ना, तो एच साइलेंट हुआ, इसका उच्चारण हुआ एको, और इसका अर्थ होता है गूंज। क्या अर्थ होता है? गूंज। तो समझ में आई आपको बात? एच जो है वो कब कब साइलेंट होता है, इसके लिए हमने दो रूल्स को कवर किए, दो रूल्स हमने पढ़ा, वो दोनों रूल्स को एच फॉलो करेगा और फॉलो करते हुए अगर किसी स्पेलिंग में एच है तो वो वहां पर साइलेंट होगा, राइट। आ गई बात समझ में? तो चलिए, ये आज की क्लास थी, उम्मीद है आपको साइलेंट लेटर एच के ऊपर बेस्ड क्लास बढ़िया लगी, समझ आई बढ़िया से। तो क्लास को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके बताइए क्लास कैसी लगी, और सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ आपकी अगली क्लास में।
Thank you so much for watching. Stay connected to.